किया हूँ तैयारी। मैं बताया अभी लास्ट टाइम कि कोच बिना कोच के नहीं किया।
जी सर।
पता चला कि आरती साहू ने सेवेंटी नंबर लेके आया और वो रोड में दौड़ती थी हंड्रेड मीटर और आठ सौ मीटर अकेले मोबाइल चालू करके। सोचो कोई बेचारे के पास कोई टाइम देखने वाला भी नहीं है।
को कुछ डॉक्टर्स जो हैं वो मास्टरबेशन को सर अच्छा बताते हैं, उनके सेहत के लिए अच्छी होती है। जय हिंद everyone, my name is Rahul Vijay और आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। आज हमारे साथ है Sunny jaiswal fitness से मिस्टर Sunny jaiswal, और आज हम सभी युवाओं का जो क्वेश्चन रहता है, सवाल रहता है, उन सभी का जवाब देंगे कि किस प्रकार से तैयारी करनी चाहिए, किस प्रकार से किन किन परिस्थितियों में किन किन प्रकार से सामना करना चाहिए। सर आप सभी का आपका स्वागत है एक नए वीडियो में।
Thank you Rahul, thank you so much.
Sir सर्वप्रथम मेरा सवाल रहेगा कि एक छत्तीसगढ़ के युवाओं की मनोस्थिति में किस प्रकार से आप देखते हैं?
कैसा है राहुल कि छत्तीसगढ़ के युवा को जहाँ तक मैं जानता हूँ, क्योंकि मैं छत्तीसगढ़ में भी रहा हूँ और अधिकतर मैं छत्तीसगढ़ के बाहर भी रहा हूँ, जैसे कि दिल्ली मुंबई, तो सारा खेल यहाँ पे स्टेज का है। हम ये नहीं बोलते कि छत्तीसगढ़ के युवा के पास टैलेंट नहीं है, यहाँ कमी है स्टेज की। अगर उनको एक बार स्टेज मिल जाए अपना हुनर दिखाने का, जैसे कि लास्ट टाइम कुछ लोगों ने साबित भी किया है, अगर नेशनल लेवल में अगर आप देखो तो, तो ओके मेहनत तो यहाँ है, बहुत ज़्यादा मेहनती है, यहाँ की युवा बहुत शांत है, टैलेंट की कोई कमी नहीं है। लेकिन अगर उनको कहीं से भी चाहे अच्छा गवर्नमेंट के द्वारा या किसी अच्छे कोच के द्वारा अगर प्रॉपर उनको सही सुविधा मिलती जाए तो वो लाइफ में कुछ भी हासिल कर सकते हैं, चाहे कोई भर्ती प्रोसीजर हो, चाहे कोई स्पोर्ट्स हो, चाहे लाइफ में किसी प्रकार का चैलेंज हो, यहाँ के युवा पूरी तरीके से सक्षम है। बस एक तो माहौल बनाना बचा है। अगर छत्तीसगढ़ में एक माहौल बन जाए तो पॉसिबल है कि यहाँ के युवा कुछ भी कर सकते हैं। और हम कोशिश करते हैं कि हम, मैं अपने लेवल में भी एक माहौल बनाने का प्रयास करता हूँ, यहाँ की सोच बदलने का प्रयास करता हूँ, क्योंकि यहाँ एक और खेल है सोच का, क्योंकि यहाँ के कई लोग मतलब मान के बैठ चुके हैं युवा कि हम ज़्यादा मतलब उतना डेवलप नहीं हो सकते। बात के बस हम बहुत बड़े बिजनेसमैन नहीं बन सकते, हम बहुत बड़े यूपीएससी के अधिकारी नहीं बन सकते। तो इस सोच को अगर वो युवा को किसी कोच के माध्यम से समझाया जाए या गवर्नमेंट ऐसी पॉलिसी लाई जाए तो वो अपने आप में चेंज कर सकता है। टैलेंट तो बहुत है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
सर मेरा का क्वेश्चन है कि जो युवा ग्रामीण अंचल से आते हैं या फिर जो नक्सल प्रभावित एरिया से आते हैं, वो युवा किस प्रकार से तैयारी करें, क्योंकि उनके पास सुविधाएँ की बहुत अभाव रहती है, तो उनको किस प्रकार से तैयारी करनी चाहिए?
पहली बात तो यह है कि अब ऐसा नहीं बोल सकते, अब जो ग्रामीण अंचल से भी आते हैं कि है तो वहाँ भी क्या है, गवर्नमेंट के द्वारा बहुत सी ऐसी पॉलिसी अभी तैयार हो चुकी है, जैसे कि खेलो इंडिया, छत्तीसगढ़ ओलंपिक जैसे कि, तो वहाँ भी प्रॉपर सुविधा मिल रही है, जिससे कि वहाँ के भी युवा अब शहर में आके अपनी प्रतिभा का ढोल बजा रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
सर एक फिटनेस के लिए क्वेश्चन है कि लोग मानते हैं कि जिसके पास सिक्स पैक होगा या फिर जिसके पास बाइसेप वगैरह होगा वही सिर्फ एक फिटनेस है, या फिर जो मतलब एक ताकत है उनके पास ही फिटनेस है। फिटनेस क्या है सर? मेंटली स्टेटस में भी फिटनेस होता है या फिर सिर्फ शारीरिक तारीफ में भी होता है?
फिटनेस की सही बात करूँ तो बात आपने सही बोला, फिटनेस देखो शरीर तो ज़रूरी है ही।
हाँ सर।
शरीर अगर अच्छा रहेगा तो आप यहाँ से वहाँ जा सकते हो, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अगर मेरी बात की जाए तो मेन मैं मानता हूँ फिटनेस ब्रेन को। अगर आपने अपने माइंड को सेट किया है तो आप लाइफ में कुछ भी कर सकते हो, क्योंकि अगर माइंड ही आपको तैयार करता है सुबह फोर ए एम को उठने में, चार बजे उठने में, चाहे वो आपकी कितनी भी ठंड हो, चाहे बारिश हो, चाहे तेज़ गर्मी हो, वही आपको आदेश देता है कि जाओ ग्राउंड जाओ, जिम जाओ, एक्स वाई जेड कहीं भी जाओ और अपना परफेक्ट वर्क करके आओ। तो ब्रेन का बहुत ज़्यादा रोल होता है और ब्रेन को तैयार हम अलग तरीके से भी कर सकते हैं। जैसे आपको अपना शरीर का सहारा तो लेना पड़ेगा और बाकायदा आपको कम से कम किसी भी ह्यूमन को आ, करीबन चालीस मिनट अपने आप को देना पड़ेगा पर डे, तो ऑटोमेटिक उसका ब्रेन भी तैयार हो जाएगा। तो फिटनेस के फील्ड में पहले mind, after that body.
Sir हम देखते हैं कि फिटनेस की फील्ड में लोगों को बहुत सारे सवाल रहते हैं कि जो पहले से जेनेटिक्स जिनका स्ट्रांग है सिर्फ वही फिटनेस में आगे बढ़ सकता है, या फिर जो एक नए बिगिनर स्टार्ट कर रहे हैं वो भी आगे बढ़ सकता है।
जेनेटिक का तो फ़र्क पड़ता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, जेनेटिक का फ़र्क पड़ता है। लेकिन एक बात ये भी है कि टैलेंटेड तब तक टैलेंटेड है जब तक कि वो अपनी प्रतिभा का सदुपयोग नहीं कर रहा है। लेकिन अगर कोई चाहे तो जिसके पास टैलेंट नहीं है वो भी अपनी मेहनत के बल पर पेशेंस रख कर टैलेंटेड आदमी को भी पीछे छोड़ सकता है। फॉर एग्जांपल अगर आप मेसी को देखें, जो फुटबॉलर है, अगर आपने नाम सुना होगा तो अच्छी बात है, मेसी प्लस रोनाल्डो। मेसी क्या है, टैलेंटेड प्लेयर है, लेकिन रोनाल्डो हार्ड वर्क। तो रोनाल्डो ने क्या है, हार्ड वर्क करते करते मेसी जैसे बड़े स्टार को भी पीछे छोड़ दिया है, हार्ड वर्क देखा जाए तो। तो इस फील्ड में मैं जाऊंगा कि अगर आप पर आपके पास टैलेंट है लेकिन हार्ड वर्क नहीं है, तो फिर आप बिना टैलेंट वाले आदमी से जो कि हार्ड वर्क रखते हैं वो भी आपको हरा सकता है। तो यहाँ मैं जाऊँगा हार्ड वर्क के पास।
सर अपने आप को युवा कैसे पहचाने कि अपना लेवल क्या है, फिर वो उस लेवल से फिर दोबारा वो प्रैक्टिस कैसे शुरू करें?
युवा का ऐसा है दोस्त कि युवा अब कई बार ऐसा होता है कि युवा अपने आप को पहचान नहीं पाता, तो युवा को उसकी उपलब्धि का, उसकी जो क्षमता है उसका ज्ञान कराता है उसका गुरु।
हाँ।
इसलिए बोलते हैं हमारे भारतीय में कि बिना गुरु ज्ञान नहीं है। और आज की भाषा में हम कोच बोल सकते हैं, लेकिन आजकल कोच भी थोड़ा सा नॉर्मल हो गया है, कोई पैसे के लिए ज़्यादा प्रभावित हो जा रहा है, क्योंकि थोड़ा सा गुरु शिष्य की जो परंपरा है ये हल्का सा डाउन होते जा रही है, क्योंकि यहाँ गुरु शिष्य की परंपरा अब डायरेक्ट एडमिशन और पैसे पे आके टिक चुकी है। लेकिन अगर अगर किसी को अच्छा गुरु मिल गया तो वो उसको बतला सकता है कि आप कौन से स्तर के प्लेयर हो और उसकी अंदर की प्रतिभा को निखारेगा। गुरु ही है जो उसकी अंदर की प्रतिभा को निकालेगा चाहे वो आपका नीरज चोपड़ा हो, क्योंकि वो भी अपनी उम्र के 11 साल में गया था ग्राउंड और किसी ना कोई उसको कोच मिला होगा, गुरु मिला होगा, तभी जाके वो मात्र 10 साल के अभ्यास में ओलंपिक मेडलिस्ट बन गया। तो प्रतिभा को निकालने का काम गुरु है और पहले गुरु चाहे आपके माँ बाप हो सकते हैं, चाहे आपका दोस्त हो सकता है या कोई भी आपका गुरु हो सकता है, बस वो आपका शुभचिंतक रहे।
सर गुरु पे बात आ गई तो सर मैंने मैंने सुना है कि आपने जो है बिना गुरु की तैयारी की है। आपने सर तैयारी कैसे की?
नहीं, गुरु बिना गुरु के ज्ञान नहीं होता, सही बोलो तो। हाँ, ये बोल सकते हो कि मेरे पास एकदम सामने में गुरु नहीं था। मैं सही बताऊँ तो अपनी बात कि मेरे पास ना मैंने अभी तक बिना कोच और बिना ट्रेनिंग पार्टनर की तैयारी की है, लेकिन मैंने बहुत से चीज़ों को यूट्यूब से सीखा है। तो यूट्यूब से मैं जिनसे भी सीखा हूँ, जो भी यूट्यूबर थे, चाहे वो बाहर के कोच हो, विदेशी कोच हो, जैसे भी कोच हो, तो एक प्रकार से वो मेरे गुरु हुए, क्योंकि मैंने उनसे शिक्षा हासिल की है, चाहे चोरी करके शिक्षा हासिल की, चाहे जैसी भी हासिल की। आपने एकलव्य का नाम सुना होगा, उन्होंने भी द्रोणाचार्य का मूर्ति बना के उनसे शिक्षा ली थी। तो मेरा भी लाइफ कुछ ऐसी है, बस शिक्षा लेने का होता है। जैसे कि लास्ट टाइम अगर ओलंपिक में देखा जाए तो पेरिस ओलंपिक में एक जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा के साथ फाइनल में एक और एथलीट था, उसका इंटरव्यू में इसने ये कहा है कि वो बिना कोच के ओलंपिक खेलने आया था। ओके, तो उसने कहा कि मतलब किसी ने पूछा मीडिया ने कि आप यहाँ तक कैसे आए, तो बताया कि मैं यूट्यूब देख के आया हूँ, यूट्यूब से उसने सीखा था जेवलिन फेंकना। तो सोचो, अगर आदमी के अंदर सीखने की चाह है तो वो कहीं से भी सीख सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
सर आपने वर्दी वाली फील्ड की तैयारी शुरू कैसे की थी?
सही बोलो तो मैं वर्दी वाले फील्ड में आना नहीं चाहता था, ऑनेस्टी जॉब दे रहा हूँ ताकि किसी का मनोबल ना गिरे और किसी का मनोबल को ठेस पहुँचे तो उसके लिए सॉरी बोलता हूँ मैं। बस मैं पहले से किसी स्पोर्ट्स का तैयारी कर रहा था, 100, 200, लॉन्ग जंप और हाई जंप में भी अच्छा था। और बस ऐसा था कि आ गया भर्ती, लोगों को लगा कि Sunny jaiswal उसके लायक है और उन्होंने मेरे फॉर्म को जाके लिया और मुझको बोला कि सनी तू इस जॉब में लग सकता है। अब अच्छी बात यह है कि युवा क्या करते हैं, युवा ऐसा करते हैं राहुल कि जॉब आता है उसके बाद तैयारी करते हैं और दौड़ भाग करते हैं। मेरा उल्टा था, मैंने पहले तैयारी कर ली उसके बाद जॉब आया और मैं तैयार था, मतलब पहले से तैयार था, उसमें कोई दो राय नहीं, चाहे वो फिजिकली हो चाहे एग्जाम का तैयारी है, क्योंकि मैं मैं ये मतलब स्टेट लेवल पे भी मैं कई बार जीत चुका था।
आप पहले से तैयार थे? जी।
तो मेरे को भर्ती वाले जो युवा होते हैं उनको उतना हराने में या उनके पीछे छोड़ने में उतना दिक्कत नहीं गया, मेरे लिए बहुत आसान काम था वो।
सर अभी हाल फिलहाल में छत्तीसगढ़ में बहुत सारे भर्तियाँ हुई हैं जिसमें एक एसआई की भर्तियाँ हैं। उनमें तो कुछ युवाओं का सवाल था कि उनको depression हो रहा है या फिर बहुत सारे युवा भी हैं जो depression को बार बार जो वो आपके चैनल पे कमेंट किए हैं वो depression के शिकार होते जा रहे हैं, उससे कैसे बचें?
अब depression की बात नहीं है ऐसे राहुल कि वो सिर्फ ऐसे ही वाले हैं, चाहे अभी जो वर्तमान जो भर्ती दे रहे हो, अभी जो ये दे रहे हैं या किसी भी मतलब देखा जाए तो अभी चौदह साल से लेकर साठ पचास साठ साल तक हर टाइप के युवा हो, चाहे पुरुष हो महिला हो, किसी न किसी कार्यवश मानसिक रूप से ग्रसित है। इसके बहुत से रीजन हैं, इसके बारे में तो अभी मैं एकदम डीपली में बात नहीं कर सकता, लेकिन आपको मैं बतला देता हूँ कि ये depression बहुत ज़्यादा होते हैं सामाजिक, समाज का ताना बाना से। समाज क्या है कभी समझ नहीं सकता, वो आपको बिना समझे ही आपको नोटिस कर देता है और आपको नंबर दे देता है। ठीक है, अगर आप सफल होंगे तो आपके साथ है समाज, और अगर आप असफल हो गए तो आपको साइड कर देगा। सेकंड नंबर में थोड़ी बहुत गलती माँ बाप की भी होती है, जो बच्चों को पर्याप्त समय नहीं दे पाते। अगर माँ बाप भी हल्का सा अपने बच्चों को समझना स्टार्ट कर दे आज के दौर में कि अगर वो दूसरे बच्चे से कंपेयर ना करे कि फलाना का बच्चा जॉब लग गया तू कब लगेगा, अगर इतना अगर बोल देते घर वाले तो बच्चा थोड़ा सा हाई depression में आ जाता है। कई बार depression का शिकार आपका मोबाइल भी होता है। अगर आप मोबाइल में तीन घंटे से भी ज़्यादा रील्स देख रहे हो तो एक प्रकार का आपके में डाउनफॉल आना शुरू हो जाता है। और सबसे बड़ा खेल है पेशेंस। आज के युवा में पेशेंस की इतनी ज़्यादा कमी है जो भी depression का बहुत बड़ा कारण है। और हर किसी को जल्दी चाहिए, चाहे एटीएम में लाइन लगना हो, चाहे राशन दुकान में हो, चाहे बैंक की लाइन में हो, चाहे कहीं भी हो।
सर आपको ये depression कभी?
हाँ श्योर, depression क्यों नहीं होता? हमको depression हुआ है तभी तो ये बात कर रहा हूँ मैं, जो भी बात कर रहा हूँ अपने अनुभव से बोल रहा हूँ मैं, है ना।
जी सर।
तो लेकिन depression से निकलने का एक तोड़ भी होता है, वो तोड़ आपको लाइफ में अगर कोई सिखा नहीं रहे, अगर आप अच्छा सा एक गुरु सेलेक्ट कर लो लाइफ में तो वो आपको मार्ग से भटकने नहीं देगा। और सबसे बड़ी बात, भगवत गीता ने मेरे लाइफ को चेंज किया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मेरा बहुत सारा जो depression होता है मैं उसी के जो फार्मूला देते हैं, ठीक है, श्री कृष्ण द्वारा, मैं उसको अपने लाइफ में फॉलो करता हूँ, जिससे मुझको सारे सवालों का जवाब मिल जाता है। एक बात बोल रहा हूँ, हर स्टूडेंट को बोलता हूँ, आपको भी बोल रहा हूँ वीडियो के माध्यम से, एक लाइफ है दोस्त, कुछ होना जाना नहीं है, एक दिन सबको यहाँ से जाना है। इसको किसी भी इतना टेंशन में depression में ना गुजारे। काम करो, अच्छा काम करो, पूरा तन मन धन लगा दो और कोई दिक्कत नहीं है, आपको सब चलता है लाइफ में, उतार चढ़ाव आएंगे। ये मत सोचना कि जॉब लग जाओगे तो आपको depression नहीं आएगा, उसके बाद भी आएगा depression, ठीक है। तो उसको हैंडल करना सीखो थोड़ा सा ना, ये जरूरी है आपके लिए।
सर अगर आपकी बात की जाए तो आपने इससे भी पहले कुछ काम किया है?
या श्योर, मैं उस समय 2009 में गुजरात में था उस टाइम, तो मैं वहाँ पे चौकीदार का काम भी किया हूँ और सिक्योरिटी का भी काम किया हूँ और एक फाइव स्टार होटल में वेटर का भी काम किया हूँ कुछ साल तक के, और डाइन मिल में जहाँ बनते कपड़े वपड़े वहाँ भी काम किया हूँ। ऐसे बहुत से काम है जो मैं किया हूँ। और लाइफ में लगा कि अचानक कि कुछ हो नहीं रहा है करके, ओके।
हम्म।
तो मैं सोचा कि चलो वापस चला जाए और फिर से मैं तैयारी करने लग गया, भर्ती का नहीं, अपने आप को निखारने के लिए। मैं ग्राउंड गया था, फिटनेस के लिए गया था और फिर धीरे से स्पोर्ट्स खेलना स्टार्ट किया। फिर धीरे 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 लाइफ की चाल में चलता रहा, समय की चाल में करते करते आपके लोग के सामने खड़ा हूँ और अभी भी रुका नहीं हूँ। अभी भी आप देखते होंगे मैं कुछ ना कुछ लाइफ में करता हूँ, क्योंकि अभी भी मेरी चाह पूरी नहीं हुई है, ठीक है। क्योंकि मेरा मानना है कि रुका हुआ पानी सड़ जाता है, ठीक है। तो अपने आप को रोकना नहीं है दोस्त, चाहे आप अभी रहो या दस साल के बाद, कुछ ना कुछ लाइफ में वर्क करते रहना,
सर अब बात करते हैं भर्ती के ऊपर। अभी बहुत सारी भर्तियाँ आई हैं, अग्निवीर की हो गई या आपकी फॉरेस्ट गार्ड की आ गई है और नगर सेना की हाल ही में हुई है और छत्तीसगढ़ पुलिस की अभी आ रही है।
ओके।
ठीक है सर, तो मेरा सवाल है कि एक आपको किस प्रकार से तैयारी कर रहे हैं उनको संदेश देना चाहिए कि जो नए सिरे से एकदम जो अभी अभी तैयारी करना शुरू किए हैं।
बिगनर की बात,
हाँ सर, बिगिनर की बात अगर हम कहे जाए तो।
बिगनर की बात की जाए तो वही है कि अगर एकदम बिगनर है तो जो आपसे सीनियर है लोग, उनसे पहली बात तो थोड़ा बहुत आप गाइडलाइन ये ले सकते हैं, लेकिन उनके साथ आप तैयारी ना कीजिए, क्योंकि अगर वो आपसे आगे निकल चुकी है, उनको दो किलोमीटर पाँच किलोमीटर में दिक्कत नहीं होता। अगर आप उनकी तुलना अपने से करोगे और उनके साथ साथ दौड़ना स्टार्ट कर दोगे तो आपको भी बहुत ज़्यादा इंजरी आ सकती है। कई बार ऐसा होता है कि आदमी आता है ग्राउंड और एक आध हफ्ते के बाद हो जाता है इंजरी और उसके में आ जाता है डाउनफॉल और मन में आता है कि मेरे में कुछ कमी क्या करके। ऐसा कमी नहीं होता। हर हर एथलीट को या जो भर्ती प्रोसीजर वाला है उसको अपनी समय के हिसाब से धीरे धीरे फ्लो में जाना चाहिए और अपने आप को समय देना चाहिए। अगर वो अपने आप को समय देगा तो वो आने जो एथलीट है जो एक साल उससे आगे निकल चुके हैं उनसे भी वो आगे निकल सकता है। लेकिन अगर कुछ समझ नहीं आ रहा है तो वो एक कोच हायर कर ले, कोच उसके लिए सर्वोत्तम रहेगा, दो राय नहीं है कोई।
सर एक क्वेश्चन है कि जो कैंडिडेट्स खुद से तैयारी करते हैं वो क्या खुद से तैयारी करके एक जॉब पा सकते हैं?
हम्म। तो ऐसी बात नहीं राहुल, देख मैं बताता हूँ कि खुद से तैयारी, मैं खुद एकदम खुद से, से क्यों तैयारी, मैं बताया अभी लास्ट टाइम कि कोच बिना कोच के नहीं।
जी सर।
ऐसे स्टूडेंट को मैं सलाह देना चाहता हूँ कि आप जिस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, मैं ज़्यादा दूर तक नहीं जाता हूँ, कोई आप स्पोर्ट्स नहीं खेल रहे हो कि आपको साढ़े छः मीटर लॉन्ग जंप मारना है, सात मीटर लॉन्ग जंप मारना है, आपको ग्यारह के अंदर हंड्रेड मीटर दौड़ना है, आपको आ, करीबन बारह तेरह मीटर शॉर्ट पुट फेंकना है, ठीक है। आप ऐसा तैयारी नहीं कर रहे हो। जो सरकार ने आपको मानक दी है, इतना याद रखना, वो कोई भी आम आदमी स्वयं से प्रैक्टिस करके उसको अचीव कर सकता है।
हम्म।
मैं गारंटी देता हूँ, एक से एक यूट्यूबर है वहाँ पर, अगर आप जाओ सर्च करो तो जो आपको प्रॉपरली हर तरीके से कौन से इवेंट में क्या करना है बता देंगे। बस आपका फोकस होना चाहिए उसको सीखने में, इस बात को याद रखना। मैं दूर नहीं जाऊंगा, अभी एक लड़की से मिला था मैं,
जी सर।
उसका नाम आरती साहू है। उसने मेरे को सरप्राइज़ किया। सरप्राइज़ ये किया, जब मैं उससे बात किया तब उन्होंने मुझको बताया कि सर मैं उसके घर के पीछे एक जगह है खेत टाइप से, वो लड़की अकेले रहती है और उसके घर के आसपास कोई भी लड़की नहीं है जो तैयारी करती है।
जी सर। हाँ सर।
अब उसको, अब वो कैसे करे? मेरे बात को सुनो दोस्तों, मैं एक ऐसे इंसान की बात कर रहा हूँ जिसके घर के आस के हो सकता है कि आपके घर के आसपास भी कोई ऐसी लड़की ना हो, खासतौर पर लड़कियाँ बहुत कम तैयारी करती है जो गाँव बहुल में रहती है ना। तो उसने क्या करी, कहीं से रेती जुगाड़ करी और अपने जस्ट घर के पीछे अकेले रेत को लाई है। आप भी कभी हाई जंप लॉन्ग जंप बनाए होंगे तो रेत का जुगाड़ किए होंगे, तो आठ दस लोग लगे होंगे, ट्राली मंगाए होंगे, पैसा इन्वेस्ट किए होंगे ना, तब जाके आप बनाए होंगे हाई जंप। तो उसने अकेला किया है सब काम। ओके, बल्ली लेके आई, बल्ली गाड़ी, टेप लेके आई, टेप से नापी, ये सब काम तो उसका। और वहाँ पे उसने शॉर्ट पुट का भी बनाया और उसी में लॉन्ग जंप हाई जंप का बनाया। यकीन नहीं मानोगे, वो लड़की जब जयजयपुर का हुआ फिजिकल, कोई जयजयपुर वाला होगा तो उसको याद होगा, उसने वहाँ जाके टॉप कर दिया। पता चला कि आरती साहू ने 70 नंबर लेके आया और वो रोड में दौड़ती थी 100 मीटर और 800 मीटर अकेले मोबाइल चालू करके। सोचो कोई बेचारे के पास कोई टाइम देखने वाला भी नहीं है। तो इससे हमको क्या सीखना चाहिए? वो वहाँ पर 70 नंबर लाती है फिजिकल में, ठीक है, पेपर में सराउंडिंग 60 नंबर लाई, 130 नंबर में उसने वहाँ लड़कियों में टॉप कर लिया। मैं यकीन के साथ बोल सकता हूँ कई लड़कियाँ ऐसी है जिसके पास अच्छा कोच भी होगा, ट्रेनिंग पार्टनर भी होगा, सुविधा भी होगा, फिर भी वो लोग इतना नंबर वर्तमान में हर लड़की ला नहीं सकती। बात क्या है कि हम जब हमको अच्छा कोच मिल जाता है, फ़ायदा मिलता है, मानता हूँ, लेकिन हमारी स्वयं की जो होती है सीखने की क्षमता, जो पावर, वो कम हो जाती है। और जब हम अकेले प्रैक्टिस करते हैं तो हम अपने आप से ही क्वेश्चन पूछते हैं कि कहाँ सुधार करना है, कैसे सुधार, मतलब ये सुधार करना है। वो लड़की भी मानता हूँ कहीं ना कहीं यूट्यूब से देख के किसी न किसी का वीडियो देख के प्रभावित हुई होगी, लेकिन उसके में मालूम दोस्त सीखने की चाह थी तो वो सीख गई। और उसी के समान कुछ लोग और होंगे जो अपने से ही करके प्रयास करेंगे और ये लोग लगेंगे देखना जॉब में, मैं गारंटी देता हूँ। और ये भी ऐसे लोग भी भारत के किसी भी कोने में होंगे ऐसे ऐसे लोग, वो लोग भी लाइफ में कुछ ना कुछ अचीव करेंगे। उनके पास वर्तमान में गुरु नहीं है, हो सकता है उनका बैड लक होगा, लेकिन वो लोग ये सोच के रुके नहीं कि मेरे पास टीचर नहीं है, कोच नहीं है, गुरु नहीं है या ट्रेनिंग पार्टनर नहीं है तो मैं नहीं कर सकती या मैं नहीं कर सकता। ठीक है, अगर चाह है तो वो ज़रूर कर लेगा। और ऐसे लोग को मेरा सैल्यूट है जो भी अकेले तैयारी करते हैं और टॉप नंबर पे अभी वर्तमान में है। तो बात वही है कि अगर आप ठान लोगे तो कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपके पास कोच है तो आपको और अच्छे से तैयारी करना चाहिए, ये मेरा मानना है।
सर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि छत्तीसगढ़ पुलिस में गर्ल्स और बॉयज़ के लिए सेपरेट नंबर क्या हो सकती है?
आ, आपको राहुल मैं रिकॉर्ड बता देता हूँ।
हाँ सर।
हाँ। रिकॉर्ड ये है कि अगर आप अभी तक रिकॉर्ड बोलोगे कि मैं मैं नहीं चाहता कि मेरे बोलने पे कोई वो नंबर आए, वो नंबर पे ना हो तो।
हाँ।
अभी तक जब से भर्ती स्टार्ट हुई है ना, हाँ, पुरानी भर्ती अगर आप 2007 से देखा जाए वर्तमान तक, तो जनरल Chhattisgarh में वर्तमान में, तो वर्तमान में डेढ़ सौ नंबर का फिजिकल बहुत ज़्यादा बेस्ट होता है।
मतलब पुरानी भर्ती को देखा जाए तो। Chhattisgarh में।
डेढ़ सौ नंबर फिजिकल सराउंडिंग अगर आप सेवेंटी फाइव एग्जाम में लाते हो, सेवेंटी फाइव फिजिकल में लाते हो, तो आपको कोई नहीं कर सकता। ये जनरल का नंबर है सेवेंटी फाइव। मेरा खुद वन फिफ्टी आया था, डेढ़ सौ नंबर आया था। ओके, दो सौ में मैं टॉप टेन में आ गया था, मेरा सातवें नंबर में नाम था। ओके, कोई दो राय नहीं है। और अब बात करते हैं मतलब आपका कोटा की, तो one forty OBC normal crack है।
हम्म,
जो पहले स्टूडेंट भर्ती दिया वो अच्छे से मेरे बात को समझ सकते हैं कि ओबीसी में 140 नंबर उठ जाता है। ठीक है, एससी की बात करते हैं तो 135 से 138 तक नॉर्मल सिलेक्शन तय है। एसटी की बात करते हैं तो 130 से 133 बेस्ट रहता है स्कोरर, ये बॉयज़ के लिए है। अगर किसी गर्ल्स की बात की जाए, महिला की, तो जनरल में 125 बेस्ट है।
हाँ सर।
अगर एस एस सी की बात की जाए, सॉरी ओबीसी की बात की जाए तो 120, एससी की बात की जाए तो 115, एसटी की बात की जाए तो आई थिंक 112 पॉसिबल है। और वन चांस देगा तो और थोड़ा सा लय बनेगा। हम्म,
सर क्या है एक चांस में नंबर कम आते हैं?
एक चांस में नंबर कम है।
हाँ।
एक चांस में नंबर क्यों आएंगे? क्योंकि अपन को तीन चांस में क्या है, थोड़ा सा मेंटली आदमी उतना रिलैक्स हो जाता है, लेकिन एक चांस में दिक्कत क्या है, फाउल का।
जी सर।
स्वाभाविक सी बात है, अगर दस लोग लॉन्ग जंप मारेंगे तो दो पक्का फाउल करेंगे, और जो आठ लोग हैं वो कहीं ना कहीं लॉन्ग जंप को डर के मारे मारेंगे कि कहीं हमारा फाउल ना हो जाए, तो उनके हर इवेंट में कुछ कुछ नंबर कम आने की आशंका श्योर है, वो
बढ़ जाती है उनकी वो आशंकाएं।
आशंका रहेंगे। तो एक चांस दिक्कत है। और सेकंड नंबर पे अगर व्यापम ले दिया छत्तीसगढ़ पुलिस का, तो ये कट ऑफ और नीचे जाएगा, कोई दो राय नहीं है।
सर अक्सर देखा जाता है कि जो व्यक्ति अभी मतलब खुद से इंडिविजुअल तैयारी करता है उसका जॉब लग जाता है, लेकिन जो बहुत पहले से तैयारी कर रहा है, जिसका फिजिकल स्ट्रांग है, रिटर्न स्ट्रांग है, वो छोटी छोटी गलतियों के कारण नहीं लग पाता है।
हम्म, हाँ।
तो सर भर्ती,
नहीं, फिर से क्वेश्चन मैं समझा नहीं, फिर से बोलो।
सर मतलब मेरा सीधा सीधा कहने का मतलब है कि भर्ती के पास में आते हैं तो कौन से कौन से ऐसी चीज़ें जो गलतियां नहीं करनी चाहिए?
फालतू के दोस्त लोग से दूर रहो। लाइफ में गर्लफ्रेंड है तो अच्छी बात है, तो उसको समझाओ कि ये मेरा गोल्डन पीरियड है, मेरा समय ख़राब मत करो और मेरा समय में साथ दो। ठीक है, ये बात लड़कों के लिए भी है और लड़की लोग के लिए भी है। ठीक है, और घर वाले को समझाओ कि थोड़ा सा मुझको समय दो और मेरे माइंड को रिलैक्स होने दो। ओके, और फालतू के डीजे पार्टी, बर्थडे पार्टी, शादी पार्टी से बचिए, फालतू के दोस्त लोग सब घूमना बचिए, क्योंकि अगर रास्ते में खुदा ना खास्ता कुछ हो गया चोट लग गया, भगवान ना करे, तो करियर ख़राब हो सकता है ना। वो चोट तो आपको ग्राउंड में भी लग सकता है, वो बात अलग है। लेकिन कई दोस्त है, लास्ट टाइम मेरे एक दोस्त है, दो दोस्त थे, तैयारी कर रहे थे, एक का जॉब लग गया और एक का नहीं लग पाया, उसका भी लगना था। कारण ये था कि वो उस दिन ज़्यादा ड्रिंक कर लिया था और जाके नहर में अपना गाड़ी को घुसा दिया। उसका नाम याद नहीं आ रहा है, वो वीडियो देख रहा होगा तो समझ जाएगा बेचारा, है कि नहीं। तो उसी को बोल रहा हूँ, आपका एक गलती करियर खराब सकता है पूरा।
पूरे आपके करियर खराब कर सकते हैं।
तो
सर ये नशा वाली आपने बात की तो सर जो युवा जो हैं वो नशा करते हैं या फिर जिसको लग लग चुकी है वो कैसे छोड़े सर इस प्रकार की नशा को?
हम्म।
क्योंकि ये शुरुआती में किस बर्थडे पार्टी या फिर किसी शादी में या फिर किसी प्रकार के हाँ सर इसी में शुरुआत करते हैं उनको फिर छोड़ने में दिक्कत जाती है।
नहीं, इतना छोड़ना तो पड़ेगा, छोड़ना तो पड़ेगा। अगर कोई दस साल से युवा नशा कर रहा है तो अब ये तो नहीं बोलता दस दस साल से नशा कर रहा है तो वो दस दिन में छूट जाएगा, तो उसको धीरे धीरे स्टेप बनाना पड़ेगा।
जी।
बीस दिन नहीं करना है, पचास दिन नहीं करना है, सौ दिन नहीं करना है। ये मतलब ऐसा है कि उसकी चाह डिपेंड करती है। उसको जितने भी उसके दोस्त है जो उस फील्ड में इन्वॉल्व है, उसको उनको छोड़ना पड़ेगा। अपने फैमिली के साथ रहे, अच्छे दोस्त साथ रहे, अपना रूटीन चेक को चेंज कर ले, है ना, सुबह से शाम तक का। और अपना अगर वो कहीं काम में जाता है तो बाकायदा काम में जाए, कोई दिक्कत नहीं है। धीरे धीरे उसके संकल्प शक्ति अगर वो ले लेगा कि मुझको किसी प्रकार का नशा नहीं करना है तो नहीं करना है, ये तो ठानना पड़ेगा उसको।
जी सर। सर ये मेंटल स्टेटस का क्या है रहता है कि आपने जैसे कि आपने लिया चैलेंज कि मैं पचास हज़ार पुल अप मारूँगा और ये वायरल हो रहा है अंकित बयानपुरिया उनका जो है पचहत्तर दिन का चैलेंज चल रहा था। आपने एक वीडियो भी बनाया तो उसमें कहा था कि आप नाइन्टी डेज़ का चैलेंज लीजिए और अपना जितना भी मतलब है उसको सबको फोड़ डालो। ये सब ये सब मतलब ये किस प्रकार से चैलेंज होता है?
जैसे कि लास्ट क्वेश्चन से अपन रिपीट करते हैं कि किसी नशा कैसे छोड़े, तो नशा कैसे छोड़ोगे? लाइफ में कोई चीज़ तब छूटती है जब कोई चीज़ आती है। तो अगर आप नशा छोड़ना चाहते हो तो उसके जगह किसी एक बड़े कार्य को रखो। तो बड़े कार्य की तरफ आप जाओगे तो उसमें भी आपको हो जाएगी ड्रग हैबिट। जैसे कि मुझको बोलोगे तो मेरे को ग्राउंड की हैबिट है, अगर मैं ग्राउंड नहीं जाऊंगा तो मेरे को मतलब एक नशा है कि मेरे को ऑटोमेटिक चौबीस घंटे में एक ना एक बार मेरे को ग्राउंड, कहीं कभी ग्राउंड, मैं एक बार ग्राउंड जाऊंगा और नहीं जाऊंगा तो मेरा हाथ पैर कप कपाएगा। उसी प्रकार से हम चैलेंज इसलिए लेते हैं। बात यहाँ पे आती है कि मेंटली स्टैंडर्ड का आदमी को अगर इंसान अगर इंसान का ब्रेन ऐसे तैयार किया गया है भगवान के द्वारा कि अगर वो टारगेट को लेना बंद कर दे तो उसका ब्रेन भी शॉर्ट फॉर्म में डाउनफॉल होता जाएगा। इसलिए बोला था मैं स्टार्टिंग में वीडियो के कि आदमी को लाइफ में कोई ना कोई, कोई ना कोई टारगेट फिक्स करना चाहिए। आप अगर जॉब लग भी जाओ या कुछ चीज़ लाइफ में हासिल भी कर लो तो आपको कुछ ना कुछ लाइफ में टारगेट लेना चाहिए। जैसे मेरे और भी टारगेट है, है ना, आने वाले समय में आपको बताऊंगा। ओके, तो बिना टारगेट के जीवन नहीं है, ये जीवन के अंतिम छोर तक बता रहा हूँ, ठीक है। सिर्फ जॉब पाना लड़की देखना, शादी करना, जीवन, ये आपका जीवन नहीं है। ये काम तो जानवर भी करते हैं, ओके? आपको लाइफ में और भी कुछ करना है अपना स्टैंडर्ड को बढ़ाने के लिए, तो अपने स्टैंडर्ड को बढ़ाने के लिए इस प्रकार का चैलेंज लिया जाता है। इससे आपका ब्रेन का स्टैंडर्ड ऊंचा होगा। तो कोई भी आदमी किसी भी फील्ड में ले सकता है। जैसे कि आप फिजिकल नहीं करना चाहते तो आप ले सकते हो कि मैं हर दिन दस पेज पुस्तक पढ़ूंगा, जैसे कि बिल गेट्स फाउंडिंग और भी अंबानी एक्स वाई जेड लोग करते हैं, मार्क जुकरबर्ग, ठीक है ना। तो आपकी हैबिट है, आप हर दिन तीन पेज पढ़ूंगा, उसको धीरे धीरे बढ़ाते रहो, आपके पास ज्ञान का अथाह सागर हो जाएगा और आप लोगों से हट जाओगे। तो अपने आप को आम आदमी के दृष्टिकोण से हटा के महान आदमी के दृष्टिकोण में आप देखो, आपका लाइफ में चमत्कारी रूप से लाइफ आपका चेंज हो जाएगा, ठीक है। और समाज तो आपको नीचे खींचने में लगा है, उसको छोड़ दो। समाज आपको ताना बाना मारेगा। समाज क्या चाहता है कि हम तो फालतू है ही, तो आप भी हमारे साथ आ जाओ और बैठो चुपचाप। तो इसको आपको हटाने के लिए लाइफ में टारगेट लेना पड़ेगा और टारगेट से ही आप पे आएगा डिसिप्लिन, और बिना बिना डिसिप्लिन के आप टारगेट अचीव नहीं कर सकते।
सर बात करते हैं हेल्थ कंडीशन पे कि सर को कुछ डॉक्टर्स जो हैं वो मास्टरबेशन को सर अच्छा बताते हैं, उनके सेहत के लिए अच्छी होती है बोल के, और लेकिन जो फिटनेस वाले जितने लोग हैं वो कहते हैं कि ये एक प्रकार का जो है वो मतलब गलत काम करता है, हानि पहुंचाती है।
हम्म।
आप इसमें कितने सहमत हैं?
डॉक्टर कोई वो नहीं कहता गलत। डॉक्टर वो जो मास्टरबेशन करते हैं, वो डॉक्टर जो बोल रहे हैं ना, वो पहली बात तो ऑनलाइन बोल रहे हैं यूट्यूब के जरिए कि मास्टरबेशन करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये नेचुरल है,
हेल्थ कंडीशन पे कोई असर नहीं पड़ता, हाँ।
ये उनका कहना है। लेकिन अगर आप उनकी जाओगे कहीं भी क्लिनिक में, अस्पताल में, तो वो आपको स्पष्ट बताएंगे। वो यूट्यूब में स्पष्ट नहीं बता सकते, क्योंकि यूट्यूब में कोई क्राइटेरिया नहीं है। क्योंकि लोग डॉक्टर को भगवान की तरह मानते हैं, उनकी हर बात को दिमाग में रख लेते हैं। तो डॉक्टर जानते हैं अगर मैं बोल दिया रियल में, क्योंकि रियल में जो है वो बता रहा हूँ कि मास्टरबेशन से मेरे को शारीरिक कमजोरी या कुछ भी समस्या हो सकती है, या ब्रेन का विकास रुक सकता है, शारीरिक का विकास रुक सकता है, जो कि सही बात है, ये बात डॉक्टर भी जानते हैं। लेकिन अगर वो बोल देगा कि ये बहुत बड़ा फॉल्ट है, मास्टरबेशन करने से आपकी लाइफ बर्बाद हो सकती है, तो कोई भी युवा परेशान हो जाएगा, क्योंकि उसको सही समय में अगर कोई टीचर नहीं मिला जो संभाल सके तो वो सुसाइड तक कर सकता है। तो डॉक्टर उस स्टूडेंट की मनोभावना को फील करते हुए उनको एक प्रकार का झूठा दिलासा भी देते हैं कि मास्टरबेशन एक प्रकार का मतलब चल जाता है, प्राकृतिक है करके। लेकिन उनकी अगर आप क्लिनिक में जाओगे तो आपको बताएंगे कि आपको लाइफ को डिस्ट्रॉय कर सकता है। और मैं बता रहा हूँ कि रियल में मास्टरबेशन किसी भी युवा के लिए ठीक नहीं है और ना ही ये नेचुरल है। नेचुरल सिर्फ अगर आप किसी मतलब नॉर्मल अगर आप सेक्स करते हो वो नेचुरल है, ओके, लेकिन मास्टरबेशन नेचुरल नहीं है, इससे आपको लॉस होगा, स्वाभाविक सी बात है। ये बात आप खुद जानते होंगे जो मास्टरबेशन करता होगा।
सर एक क्वेश्चन है कि जो युवा या फिर जिनकी शादी हो चुकी है या फिर जो महिलाएँ जिनकी शादी हो चुकी है वो तैयारी करती हैं, वो जो है सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं, उसके बाद तो उनको ग्राउंड आने में कुछ समस्या हो सकती है।
अब ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि अगर आप महीने में एक आध बार, जब अगर आप टारगेट आपका पास में है, फॉर एग्जाम्पल के लिए आपका कोई स्पोर्ट्स है, डेट है या आपकी भर्ती है जो एक आध दो महीने है, तो आप थोड़ा सा उसको आपको रोकना पड़ेगा। हो सके तो एक अगर महीने में एक आध बार भी अगर आप इंटर कोर्स करते हो तो भी ऐसा कोई दिक्कत नहीं जाएगा, वो नेचुरल चीज़ है, उससे ज़्यादा माइंड करने की ज़रूरत नहीं है ना।
हम्म। जी सर, और एक क्वेश्चन है अम, सर, जिन लोगों का जैसे कि मेडिकल प्रॉब्लम है वो तैयारी कैसे करें? जैसे कि किसी का किसी का जैसे सर हाथ का प्रॉब्लम है, वो उठता नहीं है, या किसी का पैर जो जो है वो चोटिल है, मतलब मैं खासकर उन लोगों की बात कर रहा हूँ जैसे कि जो पैरालाइज है।
इस प्रकार का। हाँ, हाँ।
वो मैंने देखा है कि आपने कई लोगों को ऐसे भी मतलब बताया कि आप वो जो इनका हाथ पैर में जो एक प्रकार से कहा जाए पैरालाइज है, वो भी वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। क्या आपने कोई ऐसा देखा है?
तो उनके लिए मेन बात क्या है यार, यार लास्ट टाइम आपने देखा होगा पेरिस ओलंपिक में कितने ऐसे हैं, उसको बोलते हैं पैरा एथलीट, जिसके जो हाथ से थोड़ा सा अपंग है, जो मतलब उनसे उतना अच्छे से काम नहीं होता, ठीक है।
हम्म।
तो उनके लिए सरकार ने अलग से एकेडमी खोल के रखी है, अगर वो चाहे तो उस फील्ड में जाके अपनी प्रतिभा का लोहा मनवा सकते हैं। आपने देखा कैसी नॉर्मल तीन फीट का आदमी जेवलिन थ्रो फेंका है जिसके दो हाथ नहीं है, शीतल देवी, उन्होंने तीरंदाजी किया है। ऐसे बहुत से लोग हैं, हाई जंप देखा है, हाथ नहीं है, काम नहीं कर रहे हैं, टू पॉइंट टेन प्लस का हाई जंप मारा है, भर्ती में तो वन फिफ्टी मांगता है हाई जंप आपका। तो अगर कोई ऐसा है तो उसको पैरालंपिक में, एथलीट में या किसी भी अकादमी में जाना चाहिए, बहुत अच्छा रहेगा।
सर एक एथलीट को, दौड़ने वाले एथलीट या फिर जो अलग से अलग प्रैक्टिस करते हैं उनको लॉन्ग जंप हाई जंप वाले, उनको सर जिम करनी चाहिए?
श्योर, लेकिन जिम अब ये भी दिक्कत है, अगर मैं बोल दूंगा तो मेरी बात को माइंड मत करना, मैं उनके लिए बोल रहा हूँ कि देखो शरीर में स्ट्रेंथ जरूरी है। स्ट्रेंथ कहाँ से आएगा? जब आप किसी वेट को उठाते हो तो आपके में स्ट्रेंथ आता है। स्ट्रेंथ मीन्स ताकत, शक्ति। तो जिम करने से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक और समस्या है कि हमको ये पता होना चाहिए कि जिम में जाके करना क्या है, क्योंकि जिम में जाओगे तो जिम वाले को उतना नॉलेज होता नहीं है। क्यों नॉलेज नहीं होता? वो बेचारे को ये पता है कि बॉडी कैसी बनाई जाती है, बॉडी बिल्डिंग वाला उसको नॉलेज है, उसका एज एथलीट वाला नॉलेज नहीं है कि लॉन्ग जंप के लिए कौन सा जिम, हंड्रेड के लिए कौन सा जिम, क्रिकेट के लिए कौन सा जिम, फुटबॉल के लिए कौन सा जिम, सबके जिम बहुत अलग होते हैं। तो आप अगर प्रॉपर नॉलेज नहीं है तो आपको जिम नहीं करना चाहिए। और अगर उस फील्ड का नॉलेज है, बाकायदा आप यूट्यूब से देख सकते हो, हर स्पोर्ट्स के आपको जिम दिखा देंगे, तो आप जाके वहाँ पे जिम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हफ्ते में सिर्फ दो बार या मैक्सिमम तीन, तीन बार क्यों? अगर आपके पास डाइट अच्छा है तो। दो बार क्यों? अगर आप पास, आपके पास नॉर्मल डाइट है तो। क्योंकि जिम में आपकी कैलोरी बढ़ने की क्षमता, मतलब बहुत ज़्यादा कैलोरी आपको लॉस होता है।
और रही बात जिसके पास जिम नहीं है, गाँव बहुल का है, वो नॉर्मल मैं आपको दिखाऊंगा लास्ट वीडियो में कि मैं भी सीमेंट का एक ठन बनाया हूँ वेट वाला देसी जिम, वो भी जाके बना के अपना स्ट्रेंथ वर्कआउट कर सकता है या बड़े से पत्थर को उठा सकता है।
देसी जुगाड़।
स्ट्रेंथ जरूरी है, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, जिम कर सकता है, बस वो तो नॉलेज चाहिए।
जी सर, एक और क्वेश्चन है, एक कैंडिडेट का है, बोलता है कि मैं बहुत दिनों से प्रैक्टिस कर रहा हूँ और इस कारण जो है मेरे शरीर में अनेक प्रकार की वो इंजरियाँ आ रही हैं, क्या ये कितना सच है सर?
ये बहुत सही हो सकता है।
हम्म।
कई बार ऐसा होता है कि हम बहुत समय से, पहली बात अभी कोई युवा है, कोई ग्राउंड जाता है स्टार्टिंग में तो वो बहुत उत्साहित होकर जाता है, लेकिन जैसे जैसे उसको ग्राउंड में समय होता है उत-, उसका उत्साह कम हो जाता है, ठीक है। ये एक मेंटली बात हो गया। सेकेंड बात, डाइट का प्रोसीजर, अगर वो जो डाइट ले रहा है, जो भी घर से खा रहा है, नाश्ता खाना वाना जो भी डाइट ले रहा है वो, ठीक है, दलिया खा रहा है, जो भी खा रहा है, लेकिन अगर उसकी प्रैक्टिस उसके डाइट पे हावी है, हम्म, अगर उसकी प्रैक्टिस उसके डाइट पे हावी है तो उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा, है ना। तो कभी-कभी खान पान की वजह से भी हमको मसल्स में क्रैक्स आते हैं, ठीक है ना, इंजरी आती है, क्रैम्प्स आते हैं, तो उसको हमको देखना पड़ेगा।
सर क्या एक मतलब जो नॉर्मल से जो प्रैक्टिस करते हैं, जो सिर्फ दौड़ने का काम करते हैं या फिर जो छोटा मोटा मतलब तो इंटरनेशनल या फिर इंटरनेशनल लेवल का तैयारी नहीं करते वो नॉर्मल डाइट से भी अपना मतलब वो प्रैक्टिस शुरू कर सकते हैं?
भर्ती प्रोसीजर तो आप बिजनेस कर सकते हो। सिर्फ भर्ती प्रोसीजर की बात की जाए तो आप मात्र दलिया खा के, और मैं रियल बता रहा हूँ, दलिया खा के आप नॉर्मल, नॉर्मल जो आपको घर में मिलता है दाल चावल, आप खा के आप टॉप कर सकते हैं।
जी।
लॉस कहाँ पे होगा, आप कोई गलत काम करते हो, ठीक है, आप नशा करते हो, आप बिना मतलब के मोबाइल आठ घंटा को चखते हो, ठीक है, समय बिताते हो उसमें, उसमें आपको जो लॉस होता है, जो आपका खाना आपको सूट नहीं करेगा उसमें। आपके पास अगर साधारण भोजन है तो आपकी लाइफ भी होना चाहिए साधारण, तो साधारण लाइफ का बहुत बड़ा महत्व है राहुल।
ठीक है सर, आप कुछ नए कोर्स भी लॉन्च करने वाले हैं जो छत्तीसगढ़ पुलिस की तैयारी करने वाली है उनके लिए?
लास्ट टाइम मेरा कोर्स आया था कि जिसमें मैं छत्तीसगढ़ में जितने भी, सॉरी, अभी छत्तीसगढ़ लेबर की जो एग्जाम सीरीज चल रही है, मैं महीने में स्टूडेंट लोग का मतलब करीबन चार एग्जाम लेता हूँ, जिसमें जो दो एग्जाम होते हैं वो हंड्रेड क्वेश्चन के होते हैं और जो दो एग्जाम होते हैं वो किसी भी सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट मतलब सब्जेक्ट पे होते हैं, वो होते हैं पचास क्वेश्चन के। वो मैं अलग से जो भी मेरे साथ ग्रुप में जुड़ा है उसको मैं देता हूँ, और प्लस उसको जो समस्या ट्रेनिंग में उसको मैं ट्रेनिंग का शेड्यूल भी देता हूँ, और उसको मैं कुछ भी मोटिवेशन वर्कआउट होता है, वीडियो होता है, वो मैं उसको प्रोवाइड करवाता हूँ।
हम्म।
इसमें मेन होता है ट्रेनिंग का शेड्यूल, जिसकी प्राइस मैं रखा था टू हंड्रेड रुपीज़, वो है। और अभी मैं एक और अपना कोर्स लॉन्च करने वाला हूँ, जिसमें जो छत्तीसगढ़ पुलिस है, क्योंकि मैं एक बात आपके वीडियो के माध्यम से बतला रहा हूँ, आप कितना ही फिजिकल का तैयारी कर लो, अगर आप पेपर में कमज़ोर हो तो भर्ती को क्रैक नहीं कर सकते, चाहे कोई भी भर्ती हो, ठीक है। तो उसके लिए मैं महीने में जो भी मुझसे अगर जुड़ना चाहे मुझसे जुड़ सकता है। मैं महीने में चार क्वेश्चन लूँगा, सॉरी चार बार एग्जाम लूँगा, चार टेस्ट सीरीज लूँगा, हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन के दो टेस्ट सीरीज और पचास क्वेश्चन के एक स्पेसिफिक पॉइंट में क्वेश्चन लूँगा, चाहे छत्तीसगढ़ हो, चाहे इतिहास हो, चाहे करंट अफेयर हो, प्रॉपर आपको एग्जाम देना पड़ेगा।
मतलब चार टेस्ट सीरीज। हाँ।
और ये जो प्रोसीजर है one time payment only forty nine rupees में आपको प्रोवाइड कराऊंगा, कब तक, भर्ती के लास्ट तक के। लेकिन इसमें मैं आपको फिजिकल का ट्रेनिंग शेड्यूल नहीं दूंगा, उसका कोर्स अलग से होता है। लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है और इतना मैं कम फीस इसलिए रखा हूँ फोर्टी नाइन, क्योंकि छत्तीसगढ़ के गाँव भर के लोग होते हैं, उनके लिए हो सकता है कि पचास रुपये सौ रुपये भी बहुत बड़ी बात हो, लेकिन अगर वो एक बार हमारे ग्रुप में जुड़ जाएंगे तो उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। और उसके साथ में एग्जाम के साथ उनको फिजिकल के कुछ कुछ ऐसे भी वीडियो भेजूंगा जो वो कहीं भी गांव देहात में रहेंगे या कहीं भी उनको फायदा मिलेगा, अगर वो फॉलो मतलब फॉलो करे तो अच्छे से एग्जाम टेस्ट सीरीज को और उन वीडियो फुटेज को। मैं चाहता हूँ कि मैं एक बड़ा सा ग्रुप बनाऊँ छत्तीसगढ़ लेवल में, कम से कम चार पाँच हज़ार का, जो एक साथ आगे बढ़े, मतलब वो भटके मत। तो मैं ये काम करूँगा कि जो युवा भटक जाता है या उनका ब्रेन वॉश किसी भी तरीके से कर दिया जाता है, वो ऐसा कुछ ना हो, मतलब एक प्रकार के मैं उनको अपने साथ लेके चलना चाहता हूँ ताकि लास्ट तक के वो किसी भी तरीके से तैयार हो सके। और इसकी फीस नॉर्मल उनचास रुपये रहेगी, फोर्टी नाइन रुपीज़। जो भी चाहे तो मुझसे जुड़ सकता है।
ठीक है, ओके, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। आ, आपने हम लोगों से युवाओं से बात की और कुछ कुछ समस्याओं का समाधान किया।
Thank you Rahul.
तो ठीक है, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।